आधुनिक medical science के इस दौर में, organ donation किसी को जीवन देने का एक बहुत बड़ा माध्यम बन चुका है। कहते हैं, जब एक व्यक्ति मुर्त्य के बाद अपना शरीर दान करता है, तो उससे 8-9 लोगों को एक नया जीवन मिलने की संभावना बनती है। संतोस की बात है कि आध देश में organ donation के प्रती जागरुकता भी बढ़ रही है। साल 2013 में हमारे देश में organ donation के 5000 से भी कम कैसिस थे, लेकिन 2022 में ये संख्या बढ़कर 15000 से ज़्यादा हो गई है। organ donation करने वाले व्यक्तियों ने, उनके परिवार ने बाकई बहुत पुन्य का काम किया है। साथियों, मेरा बहुत समय से मन था कि मैं ऐसा पुन्य कारे करने वाले लोगों के मन की बात जानूं और इसे देश स्वासों के साथ भी शैर करूं। इसलिए आज मन की बात में हमारे साथ एक प्यारी सी बिटिया, एक सुन्दर गुडिया के पीता और उनकी माता जी हमारे साथ जुडने जा रहे हैं। पिता जी का नाम है सुख्वीर सिह संदू जी और माता जी का नाम है सुप्रित कौर जी। ये परिवार पंजाब के अमरुसर में रहते हैं। बहुत मन्नोतों के बार उन्हें एक बहुत सुन्दर गुडिया बिटिया हुई थी। घर के लोगों ने बहुत प्यार से उसका नाम रखा था अबाबत कौर। अबाबत का अर्थ दूसरे की सेवा से जुड़ा है, दूसरों का कष्ट दूर करने से जुड़ा है। अबाबत जब सिर्फ 49 दिन की थी, तभी वो ये दुनिया छोड़कर चली गई। लेकिन सुखवीर सी सिंदु जी और उनकी पत्नी सुपरित कौर जी ने और उनकी परिवार ने बहुत ही प्रिणादाई फैसला लिया। ये फैसला था, 49 दिन की उमर वाली बेटी के अंगदान का, और गन डोनेशन का, हमारे साथ इस समय फोन लाइन पर सुखवीर जी और उनकी स्रेम्यती जी मौजूद है। उनसे बात करते हैं। जिन बेटी इतनी जल्दी चली जाए, वो कस्ठ कितना भेंकर होगा, उसका भी मैं अंदाज लगा सकता हूँ। जिस प्रकार से आपने फैसला लिया, तो मैं सारी बात जानना चाहता हूँ। सर बगवान ने बहुत अश्या बच्चा दिया था हमें, बहुत प्यारी गुडिया हमारे गर में आई थी। उसके पैदा होते ही हमें पता चला कि उसके दिबाग में एक ऐसा नाडियों का गुशा बना हुआ है, जिसकी वज़ए से उसके दिल का अकार बड़ा हो रहा है। तो हम हरान होगे के बच्चा की सेहत इतनी अशी है, इतना खुलसूरत बच्चा है और इतनी बड़ी स्मस्या लेकर पैदा हुआ है। तो पहले 24 दिन तक तो बहुत ठीक रहा बच्चा बलकुल नॉर्मल रहा है। अचानक उसका दिल एक दम काम करना बंद हो गया। तो हम उसको इलाज के लिए पीजी आई चंडीगर ले गए। वहां बड़ी बहादरी से उस बच्चे ने इलाज के लिए संगर्श किया। लेकिन बिमारी ऐसी थी कि उसका इलाज इतनी शोटी उमर में संभव नहीं था। डॉक्टरों ने बहुत कोशिश की कि उसको इर्वाइद करवाया जाए अगर शेमी नेक के आसपास पचा चला जाए तो उसका आपरेशन करने की सोची जा सकती थी। लेकिन बजवान को कुछ आर मंजूर था। उन्होंने केवल 39 डेज की जब हुई तो डॉक्टरों ने का कि इसको दोबारा दिल का तौरा पड़ा है अब उमीद बहुत कम रहेगी है तो हम दोनों मिया बीवी रोते हुए इस दिरने पर पहुंचे कि हमने देखा था उसको भादरी से जूजते हुए बार बार ऐसे ल दोना में इस बच्चे के औरगन डोनेट कर दें शायद किसी और की जिंद्गी में उजाला आ जाए फिर उन्हें पीजेए के जो संपर किया और उन्होंने हमें गाइड किया कि इतने शोटे बच्चे के केवल किद्नी जी दी जा सकती है पर मातला ने हिमत दी गुर्णानक सुर्पित जी मैं आपको प्रणाम करता हूँ नमस्कार सर नमस्कार सर ये हमारे लिए बड़ी गरब की बात है कि आप हमसे बाग कर रहे हैं आपने इतना बड़ा काम किया है और मैं मानता हूँ देश ये सारी बाते जब सुनेगा तो बहुत लोग किसी की जिन्दी बचान जी की शायद बक्षिष थी कि उन्होंने हिम्मत दी ऐसा डिसीजन लेने में गुरुआं की गुरुपा के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता जी बिल्कुल सर बिल्कुल सुक्विर जी जब आप अस्पताल में होंगे और ये इना देने वाना समाचार जब डॉक्टर ने आप जाबत का जो अर्थ सामाने भाशा में कहें तो मददकार होता है ये काम कर दिया ये उस पल को मैं सुनना चाहता हूं जी सर अक्चली हमारे एक फैमली फ्रण परिया जी उन्होंने अपने ओर्गन डॉनेट किये थे उनसे भी हमें प्रेहना मिली तो उस समय तो हमें लगा शरीर जो है पंच तत्तों में विलीन हो जाएगा जो कोई बिशर जाता है चला जाता है तो उसका शरीर को जला दिया जात लेकिन अगर उसके और्गन किसी काम आ जाएं तो ये बले काई काम है और उस समय में और गर्व मसूस हुआ जब डॉक्टर्स ने ये बताया हमें कि आपकी बेटी इंडिया की यंगेस डोनर बनी है जिसके और्गन्स सक्सेस्फ़ली ट्रांस्प्लांट हुए तो हमारा सर गर रही है इस विशें पर प्रावक्ट का रहे हैं सुख्विर जी आज आपकी बेटी कहां सिर्फ एक अंग जिवित है ऐसा नहीं है आपकी बेटी मानवता कि अमर्गाथा की अमर्द्स यात्री बन गई है अपने शरीर के अंस के जरिए वह आज भी उपस्तित है इस नेक कार के लिए मैं आपकी आपकी स्रीमती जी की आपके परिवार की सरहाना करता हूं साथियों और डोनेशन के लिए सबसे बड़ा जजबा यही होता है कि जाते जाते भी किसी का भरा हो जाएं किसी का जीवन बच जाएं जो लोग औरगन डोनेशन का इंतजार करते हैं वो जानते हैं कि इंतजार का एक एक पल गुजरना कितना मुश्किल होता है और ऐसे में जब कोई अंगदान या देधान करने वाला मिल जाता है तो उसमें इस्वर का स्वरूप भी नजराता है जारखन की रहने वाली स्नेहलता चौदरी जी भी ऐसी ही थी जिनोंने इश्वर बन कर दूसरों को जिंदगी दी 63 वर्स की स्नेहलता चौदरी जी अपना हाट, किड्नी और लीवर दान करके गई आज मन की बात में उनके बेटे भाई अभी जी चौदरी जी हमारे साथ है, आईए उनसे सुनते हैं अभी जी जी नमस्कार, अभी जी जी आप एक ऐसी मा के बेटे हैं, जिसने आपको जन्म देकर एक प्रकार से जीवन तो दिया ही लेकिन और जो अपनी मृत्य के बाद भी आपकी माता जी कई लोगों को जीवन देकर के गई एक पुत्र के नाते, अभी जी आप जुरूर गर्वनुफों करते होंगे आप अपनी माता जी के बारे में जड़ा बताइए, किन परिष्थितियों में औरगन डोनेशन का फैसला लिया गया मेरी माता जी सराइकेला बोलके एक छोटा सा गाव है जारखंड में, वहाँ पे मेरे मम्य पापा दोनों रहते हैं ये पिछले 25 साल से लगातार मॉनिंग वॉक करती थे और अपने हैबिट के अनुसार सुबच 4 विजे अपने मॉनिंग वॉक के लिए निकली थे उस समय एक मोटर साइकल वाले ने इनको पीसे से धका मारा और वो उसी समय गिर गई जिससे उनको सर पे बहुत जादा चोट लगा तुरत हम लोगोंने उनको सदर हस्पटाल सराइके लगा ले गए जहां डॉक्टर साब ने उनकी मरम पटी की पर खून बहुत निकल रहा था और उनको कोई सेंस नहीं था तुरत हम लोगोंने उनको टाटा मेन हॉस्पिटल लेकर चले गए वहां उनकी सर्जरी हुई अरतालेस गंटे को अब्सर्वेशन के बाद डॉक्टर साब ने बोला है कि वहां पी चांसे बहुत कम है फिर हमने उनको एरलेफ्ट करके एमस टेल ही लेकर आये हम लोग यहां पे उनकी ट्रीटमेंट होई तक्रीबन साथ-ाट दिन उसके बाद पोजिशन ठीक था एक दिन उनका ब्लड प्रेशर काफी गिर गया उसके बाद पर चला उनकी ब्रेंट डेथ हो गई है तब फिर डॉक्टर साब हमें प्रोटकॉल के इसाब ब्रीफ कर रहे थे और्गन डोनेशन के बारे में हम अपने पिताजी को सायद यह नहीं बता पाते कि और्गन डोनेशन टाइप का भी कोई चीज होता है क्योंकि हमें लगा वो उस बात को अब्सॉब नहीं कर पाएंगे उनके दिमाग से हम यह निकालना चाहते थी कि ऐसा कुछ चल रहा है जैसे हमने उनको बुला कि ऑर्गन डोनेशन की बाते चल रही है तब उन्होंने बुला कि ने ने यह मम्मे का बहुत मन था और हमें यह करना है हम काफी निराश थे उस समय तक जब तक हमें यह पता चला था कि मम्मे नहीं बच सकेगी पर जैसे ही ये औरगन डोनेशन वाला डिसकॉशन चालो हुआ, वो निराशा एक बहुत ही पॉजिटिफ साइड चला गया और हम काफी अच्छे एक बहुत ही पॉजिटिफ एंवायरमेंट में आ गया है, उसको करते करते फिर हम लोग रात में आट पजे काउंसलिंग हुई दूसरे दिन हम लोगों ने औरगन डोनेशन किया, इसमें ममी का एक पोच बहुत बढ़ा था कि पहले वो काफी ने तरदान और इन चीज़ों में सोशल अक्टिविटीज में ये बहुत अक्टिफ थी, खायर ये ही सोच को लेकर कि ये इतना बड़ा चीज हम लोग कर पिताजी का जो डिसीजन मेकिंग था इस चीज़ के बारे में इस कारण से ये चीज़ हो पाया, कितने लोगों को काम आया अंग, इनका हार्ट, दो किड्नी, लिवर और दोनों आँख, ये डोनेशन वा था तो चार लोगों की जान और दो जनों को आँख मिला है, अभी ज जनों का नेत्रुत्व किया, ये वाकई बहुत ही प्रेरक है, और मैं मानता हूँ कि मा तो मा ही होती है, मा एक अपने आप में प्रेणा भी होती है, लेकिन मा जो परंपराएं छोड़कर खिजाती है, वो पीडी दर पीडी एक बहुत बड़ी ताकत बन जाती है, अभी जी जी धन्यवाद जी और आपके पिता जी को हमारे प्रणाम जुरूर कह देना, जरूर, जरूर, थैंक्यूर, साथियों, 49 दिन की अबाबत कौर हो, या 63 वर्स की स्नेहलता चौदरी, इनके जैसे दानवीर, हमें जीवन का महत्पस समझा कर जाते हैं, हमारे देश म आज बड़ी संख्या में, ऐसे जरूरत मंध है, जो स्वस्त जीवन की आशा में किसी औरगन डोनेट करने वाले का इंतजार कर रहे हैं, मुझे संतोष है कि अंगदान को आसान बनाने और प्रोत्साहित करने के लिए, पूरे देश में एक जैसी पॉलिसी पर भी काम हो रह इस दिशा में राज्यों की डोमिसाइल की शर्त को हटाने का निर्णे भी लिया गया है, यानि अब देश के किसी भी राज्य में जाकर मरीज औरगन प्राप्त करने के लिए रेजिस्टर करवा पाएगा, सरकार ने औरगन डोनेशन के लिए 65 वर से कम आयू की आयू सिमा क को भी खत्म करने का फैसला लिया है, इन प्रयासों के बीच मेरा देश वास्यों से आगर है कि औरगन डोनर जादा से जादा संख्या में आगया है, आपका एक फैसला कई लोगों की जिंदगी बचा सकता है, जिंदगी बना सकता है जिंदगी बना सकता है